दोस्तों कुछ ऐसे यूजर हैं जो अपनी साइट पर वैबुष्ट्री बनाना चाते हैं वो अपनी ब्लॉग करना सी के हैं उनका कहना है कि मुझे एक परफेक्ट वैबुष्ट्री बनानी है तो मैं कैसे बना सकता हूं आखिर क्या है तरीका वैबुष्ट्री बनाने का वि यूर्ल डालते हैं तो आज का जो वीडियो वो कंप्लीट होगा बैवोष्ट्री से रेलेटेड जिससे आप एक अच्छी सी बैवोष्ट्री कर सकते हैं और अपने ब्लॉग पर ज्यादा से ज्यादा ट्राफिक ला सकते हैं तो जानने के लिए इस वीडियो को कंटिनिव सु देखें नमस्कात दूस्तों आप देख रहें बिसिक कंप्यूटेंदी तो ब्लॉग में बैवोष्ट्री बनाने के लिए सबसे पहले आप बट्पेस के डेस्पूर्ट में लॉग इन होने के पात आपको मैंने रिशन वीडियों बताया था कैसे बैवोष्ट्री कर दिना है कि डेस्पूर्ट पर क्लिक करने के बाद दूस्तों यहां पर देखी काफी बैवोष्ट्री आ रहे हैं जो हमारे द्वारा लिखी हुई है एंड यहां पर देखिए ओल बैवोष्ट्री ड्राफ्ट में कितनी है पब्लिस कितनी यह सूभी कर रहा है अब आपको करनी करनी है फैब उसकी लिए दीसरी यह पर क्रिव करें कर दिना है मौद गरोड़ी पर इस तरह का इंट्रस और यहां पर आपके पास दो इमेज जिस होना चैए आइक होगा थम्眠ील दूसरा होगो यहाँ पर बैक्राउंड निविस ठीक है तो इहाँ पर हम क्या करेंग इमेजस है हम इन दो इमेजस को ले लेगे दो इमेजस को लेने के बाद दूस्तों इसका हम साइज बता देंगे आपको पहली यह है इसको हम थमनिल बनाएंगे ठीक है एन यहां पर सेकेंड को मनाएंगे बैक्ग्राउंड इमेज ठीक है एन यहां पर दोनों को मैं साइज ब में तो आप खुछ से इमेजस करना चाहिए था ऊपके पास यहां पर आपसन बनाएंगे तो हम यहां पर ने कुछ लिखा यह सम्ग के यहां पर दोस्तों यह वेसली कंटेंच यहां पर पोस्त का कंटेंच लिखा हुगा है तो यहले पर चांटेंच को दाला आई जाती है कोपी करते हैं और यहां पर पिश्ट कर देते हैं ओके यहां पर है इमेजिस जो आपको बैक्ग्राउंड इमेज डाने मोड डालेंगे अब तो आप यहां पर किलिक करेंगे इंसेट बैक्ग्राउंड मीडिया इस पर किलिक करेंगे यहां पर दे कि यह आ जाए तो यहां से कीजिए अगर नई करना है तो अपलोट फाइल्स पर किलिक करेंगे सिलेक्ट फाइल्स यहां पर है यह सोरी हम बेक्राउंड इसको बनाएंगे ठीक है एन ओपन करके अपलोट करते हैं से में जाती है ए यहां पर इनसेटी इन्टो पेज्क है एन इसको हम पहले डिलीट कर Eddy सिलेक्ट करेंगे हो डिलीट बटन पर जांगे see भी कि टो अब यहां पर हम ग्या करेंगी इस पर किलिक करेंगे प्लस पर प्लस पर इसफेकर करने कीवाद इंसलीी ऐड्ड बेग्राउंड यहां बैक्ग्राउंड पर इस पर दो दो ठोड़िगेड जाएगा बनती जाएंगी तो मैं बना लेता हूं दस पीज एक तू तीन चार पांच छे साथ आट नो दस अब हम इसके अंदर कंटेंट डालेंगे ठीक है तो जाते ब्यभुष्टी में यहां से मुठाएंगे कंट्रोल एक्स करेंगे और यहां पिष्ट कर देंगे सेकेंड लेंगे यहां से इठाएंगे कंटेंट को यहां पिष्ट कर देंगे तो फटापर में ब्यभुष्टी कंटेंट को कॉपी पिष्ट कर देता हूं तो हमने यहां पर बैविश्ट्री कंटेंट सारा कॉपी कर दिया ठीक है अब इसका हम फॉंट साइज और यहां पर कुछ चेंजेस करेंगे इससे सही देखें अभी छोटा-छोटा देख रहे हैं तो इसको बड़ा काल लेंगे यहां से ड्रेक करके और यहां 35 कर देंगे इसको फॉंट साइज को एंड यहां बॉल्ड कर देंगे जिससे अच्छा देखें अगर आपको कलर चेंजेस करना है तो यहां पर जाएंगे और आप यहां कोई भी कलर ले सकते जो आपको लगे ठीक है जो भी आपको लगता है ठीक है तो मैं यहां पर वाइट रहने दीता हूं ठीक है एन नीचे कर दीता हूं ठीक है तो फिर से से कंड आते हैं और यहाँ पर यही कर देते हम नीचे आएंगे और इसको बड़ा करेंगे एन फॉंट को 35 कर देंगे सब्सक्राइब कर देंगे अब दोस्तों जल्लीं से हम फटाफ़र सभी पीजेस में यहीं चैंजेस कर देंगेए उनको फोन साइज बड़ा दिते हैं उसका कलर भैट कर दिते हैं ठीक तो यहां पर हमने सभी में चेंजिस कर लिए टेक्स में उसका वाइड कर दिया और यहां पर उसका font का जो चोटा साइज आ रहा था उसे बढ़ा कर दिया यहां पर बैवुष्ट्री के सभी pages में font size को बढ़ा कर दिया और उसको bold यहां पर white color दे दिया text में ठीक अब यहां पर हम animation डालेंगे ठीक है तो दोस्तों बैवुष्ट्री के पहले page में आप animation नहीं डाल सकते हैं जैसे कि आप जाएंगे तो hide दिखाई देंगे सारे option first को चोड़के आप जितनी pages में animation effect डालना चाते हैं वह आप डाल सकते हैं second लेंगे दूस्तों second में दूस्तों यहां पर animation डाल सकते हैं simple सा देखिए यहां पर आया जागा inside में हम जाएंगे and sorry document में and इस पर किलिक करेंगे and animation डालने के लिए हम simple सा ब्यविश्टी page को select करेंगे यहां पर style और यहां पर animation इस पर किलिक करेंगे और यहां पर आप page में animation इस तरह डाल सकते दिखिए तो यहां पर दो तरीकी से आप animation डाल सकते हैं page और text ठीक है तो यहां पर हमने page में डाल ली अब हमें text में डालनी है तो to text को करेंगे और page में डालना जब पीज को arrankyovya करेंगे जैसी हम टेक्स को में करेंगे तो एक 직접 को पर λέबर एक आप्षाल करेंगे तो यहां पर यह wanna टेखिए यह पर पेक्षाथ करेंगे और text में हम fly in वाली animation लेंगे ठीक है यह वाली जो left से आर यह right में है ओके यह देखिए है हना and यहाँ पर हम play करेंगे इसको देखिए यह आ गई ठीक and third में हम 25 दोर पर एकर वाल लेकर दिखा है थे third में हम यह लेंगे और zoom out वाली लेंगे and यहाँ पर text यहाँ पर animation लेंगे यहाँ पर down ठीक है आप से down आ रही है वाली flying वाली slide लेंगे यह देखिए हना तो यहाँ पर हमने slide डालना भी सीख लिया ठीक है अब दूस्तर बात आती है यहाँ पर description tag और url की ठीक है तो आपको यहाँ पर slide complete होने के बाद document में आना है यहाँ पर देखिए title तो है अब हमें यहाँ पर description डालना है तो यहाँ पर description डाल सकते हैं तो मैं यहाँ पर description डालूंगा इसको copy करता हूं and यहाँ पर कुछ लिख देता हूं website क्यों बनाई जाती है तो मैंने यहाँ पर description डाल देखिए website क्यों बना जाती है आखिर कौन कौन सी है बज़े website बनाने की ठीक है and दूस्तर पर्मा लिंक web story क्यों बनाई जाती है आपको जो लिखना है वह आप लिखिए and दूस्तर पर्मा लिंक में आप लिखेंगे website क्यों बना जाती है तो website क्यों बनाई जाती है okay and यह पर्मा लिंक सेट हो गया आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप अप टेग डालेंगी टेग मतलब जैसे की YouTube में डालती है ब्लॉग में डालती है यसी टेग तो website क्यों बनाई जाती है website क्यों बनाए ओके दो टेग डाल दें आप तीन से चार टेग डाल सकते हैं तो यहाँ पर टाइटल एंड यहाँ पर URL और डिस्क्रिप्शन और टेग हमने यह चारों चीजा डाल दी ठीक एंड दूस्तों अब आपको यहाँ पर थम ने लियान की फीचर इ अगर आपका यहाँ पर है आपका थम नेल यहां से अपलोड कर सकते हमारा एक अंपीटर लैप्टप में यहां से अपलोड करेंगे तो यह है इसको ले लेंगे एंड यहाँ पर इमेज इस अपलोड होने के बाद सेलेक्ट एज पूश्ट इमेज पर किलिक करेंगे एंड क्राप इमेज कर देंगे इमेज क्रॉब करने के बाद यहाँ पर देखिए यह भी पुष्ट इमेज डल चुकी ठिक है एंड यहाँ पर आप पिर्वी देखेंगे ठिक है तो मैं पिर्वी दिखा देता हूं आपको तो देखिए यह पर आ रहा है पहले image में slide नहीं है second और third में मैंने use की है यह देखिए यह देखिए second third और आई तो यहाँ पर हमने वेविश्टिरी complete तरीकी से बना लिए ठीक है और दोस्तों बनने के बाद यहाँ publish करेंगे ठीक तो मैं अभी publish नहीं करना चाहता ठीक है तो publish आप जब करेंगे तो आपको एक चीज और करनी है मैं इसको save कर देता हूं मैं उसे पाद में publish करना होगी मैंने आज एक प्यविश्टिरी publish कर दी है तो आप प्यविश्टिरी पर आते हैं चप से पहले हम एन यहां पर copy story URL आपको इस पर क्लिक करना है एन यहां search console open करना अपने site के webmaster ठीक है तो मैं search console open कर लेता हूं search console में आने के बाद दूस्तों आपको हर वेविश्टिरी जब भी बाब बनाए इसे submit ज़रूर कर लेना इसको search console में ठीक यहां आपने website को add किया है ठीक एन हमारी already पहले से है ठीक है तो आपको करना है request in the nation के लिए भीज दीना है तो कुछ समय बाद आपका webmaster गूगल एप पर सूख होनी लगीगी ठीक है एन यहां पर दूस्तों site के अंदर webmaster कैसे add करते हैं इसका हमने separate वीडियो बना दिया है तो हमारे चैनल पर आप जाएंगे और टाइप करेंगे webmaster to homepage तो आपको यहां पर webmaster कैसे add करते हैं उसका वीडियो मिल जाएगा तो मैंने काफी webmaster को यहां पर add किया है कोई visitor आता है तो मेरी home page पर webmaster लगा सके अब दूस्तों आपकी ऐसी requirement है कि हमारी कोई webmaster को पढ़ता है तो last page में हम अपनी webmaster का पूरा article link लगा दें ठीक है मतलब पूरा article उसके अंदर add कर दें एक link में बज़ जाए ठीक है read more का ठीक तो उसके लिए दूस्तों आपको करना क्या है simple से page को select करेंगे last वाले को एन यहाँ पर आपको मिलेगा style call to action यहाँ पर आप address डालेंगे ठीक है आपको जो भी article है तो मैं कोई भी article ले ले लेता हूं जैसे कि मैं ले ले लेता हूं यहाँ पर हम website को उपन कर लेता है एन यहाँ पर type करेंगे website and enter करेंगे एन यहाँ पर इसको open करेंगे एन यहाँ से URL को copy कर लेते हैं add new story फिर से जाते हैं एन यहाँ पर paste कर देते हैं paste करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर यह आ चुका है learn more ठीक है एन यहाँ इसे प्रिवीव करके दिखाते हैं आपको एन पहले save draft कर देते हैं एन इसके last page पर जाते हैं यह देखिए यह आने लगा learn more इस पर किलिक करेगा कोई वीजर और साइट पर विजिट कर जाएगा यह देखिए आ गए हाना तो इस तरह से फरफेक कंपिट्ली बैबुश्टी करेट करते हैं with animation text description tagline and poster image की साथ हाना तो आप नई यूजर अभी बट सकते हैं इस वीडियो के महाद्यम से तो आपको यह complete वीडियो देखना है अगर कोई स्टेप समझने आए तो मुझे comment box बता दीजे ठीक है एन इस्टाग्राम पर भी problem पूछ सकते हैं तो आई होप आपको यह वीडियो काफी helpful लगा दूस्तरी सितरकी और बीडिक लिमाई बने देए और को फ्रेंटेक्स और बाइ